दोस्तों 26 मई को साल का पहला चंद्र ग्रहण लगने वाला है। जानिए आपकी राशि पर इसका क्या असर होगा। दोस्तों, साल का पहला चंद्र ग्रहण 26 मई 2021 को लगने जा रहा है। इस बार का चंद्र ग्रहण उपछाया चंद्र ग्रहण है, जो भारत में नहीं दिखाई देगा। खास बात यह है कि इस दिन वैशाख पूर्णिमा भी पड़ रही है, इसलिए ये चंद्र ग्रहण काफी महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि इस बार का चंद्र ग्रहण उपछाया चंद्र ग्रहण है। इस वजह से सूतक काल मान्य नहीं होगा। चंद्र ग्रहण दोपहर दो बजकर सत्रह मिनट से शुरू होकर शाम सात बजकर उन्नीस मिनट पर खत्म होगा। चंद्र ग्रहण अमेरिका, उत्तरी यूरोप, पूर्वी एशिया, ऑस्ट्रेलिया और प्रशांत महासागर के कुछ क्षेत्रों में पूर्ण रूप से दिखाई देगा, जबकि भारत में ये उपछाया ही रहेगा। माना जाता है कि पृथ्वी, सूरज और चंद्रमा की गतिविधियों की वजह से ग्रहण पड़ते हैं। ये सारी गतिविधियां सौरमंडल में होती हैं। ज्योतिष के अनुसार इन गतिविधियों का असर राशियों पर भी पड़ता है। आइए जानते हैं इस बार के चंद्र ग्रहण का विभिन्न राशियों पर क्या प्रभाव पड़ता है। नंबर एक, मेष राशि। इस राशि के जातकों को यात्रा के दौरान सावधानी बरतने की जरूरत है। अचानक से धन लाभ के भी योग बन सकते हैं। मानसिक तनाव रहेंगे। अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखने की जरूरत है। लंबे समय से रुका हुआ प्रोजेक्ट भी पूरा होगा। नंबर दो, वृष राशि। इस राशि के जातकों को चंद्रग्रहण के कारण वैवाहिक जीवन में मतभेद का सामना करना पड़ सकता है। आर्थिक लाभ हो सकता है, लेकिन अपने खर्चों पर नियंत्रण रखें। वाणी पर नियंत्रण रखने की जरूरत है। नंबर तीन, मिथुन राशि। इस बार का चंद्र ग्रहण मिथुन राशि के जातकों के लिए लाभकारी है। इस दौरान दूसरों से तर्क वितर्क करने से बचें। मेडिटेशन करना अच्छा साबित हो सकता है। कुछ अप्रत्याशित घटनाओं का सामना करना पड़ सकता है। नंबर फोर, कर्क राशि। इस राशि के जातकों को मानसिक तनाव या पेट की समस्या हो सकती है। दूसरों की बातों में आने से बचें। अपने मन की सुनें। व्यापार में अच्छे परिणाम मिल सकते हैं। दुर्घटना होने की संभावना है, इसलिए सावधानी जरूर बरतें। नंबर फाइव, सिंह राशि। इस राशि के लोगों पर चंद्रग्रहण का मिला-जुला प्रभाव देखने को मिल सकता है। ऐसे में दोस्तों के साथ समय बिताना अच्छा साबित होगा। रिश्तों के लिए ये अच्छा समय माना जा रहा है। व्यापार में सफलता मिलेगी। कुछ आर्थिक नुकसान हो सकता है। तनाव और चिंता से बचें। नंबर सिक्स, कन्या राशि। इस राशि के लोग आकर्षण के केंद्र बन सकेंगे। नौकरी में वृद्धि हो सकती है। आपका भाग्य और आर्थिक लाभ मजबूत होगा। जल्दबाजी में लिए गए फैसलों से बचें। अपने आसपास के लोगों के साथ धैर्य बनाए रखें।
नंबर सेवन, तुला राशि। इस राशि के जातकों को आर्थिक नुकसान हो सकता है। किसी को पैसा उधार देने से या किसी काम में निवेश करने से बचें। रोमांस के लिए ये अच्छा समय है। पार्टनर और खुद की सेहत का ख्याल रखें। नंबर एट, वृश्चिक राशि। इस दौरान वृश्चिक राशि के लोगों को अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखने की जरूरत है। जीवन साथी के साथ वाद विवाद करने से बचें। आर्थिक नुकसान की संभावना है। इस दौरान आप अध्यात्म का अनुभव कर सकते हैं। मेडिटेशन करने से मानसिक तनाव कम होगा। नंबर नाइन, धनु राशि। इस राशि के लोगों को वाणी पर नियंत्रण रखने की जरूरत है। वाद विवाद करने से बचें। अपनी भावनाओं को अच्छे भाव से व्यक्त करें। आर्थिक नुकसान की संभावना है। नींद न आना या स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं हो सकती हैं। नंबर टेन, मकर राशि। इस राशि के लोगों को आर्थिक लाभ हो सकता है। प्रेम संबंध मधुर होंगे, सफलता के रास्ते खुलेंगे, लेकिन सावधान रहें, ये आपके निजी जीवन की कीमत पर हो सकता है। पार्टनर के साथ संबंध प्रभावित हो सकते हैं। धैर्य रखें और मेडिटेशन का अभ्यास करें। नंबर इलेवन, कुंभ राशि। इस राशि के लोगों के जीवन में कोई नया क्रश आने की संभावना है। व्यापार में उतार चढ़ाव रहेगा। ये समय आपके लिए बहुत अच्छा नहीं है, इसलिए कार्यस्तर पर सामान्य जश्न बनाकर रखें। यात्रा करने से बचें और स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। नंबर ट्वेल्व, मीन राशि। इस राशि के जातकों को बड़े बदलाव करने से बचना चाहिए। माँ और बच्चों के स्वास्थ्य के लिए अधिक देखभाल की आवश्यकता है। वाद विवाद करने से बचें। बातचीत से गलतफहमी को दूर करने का प्रयास करें। अगर आपको मेरी ये दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे मेरा कोई भी नया वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे।